आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सोबिया सलीम है। आज मैं आपको Gohar Publishers की जानिब से खुश आमदीद कहती हूँ। हमारा मोटो है redefining the geography of education through digital resources for conceptual learning. आज हम Gohar Nadaye Urdu जमात अव्वल सफ़ा नंबर 126 पर मौजूद पाकिस्तानी लिबास के बारे में पढ़ेंगे। जल्दी से आप सफ़ा नंबर 126 खोलें। सबने सफ़ा नंबर 126 खोल लिया। आपने देखा सफ़ा नंबर 126 पर मुख्तलिफ़ लोग हैं और मुख्तलिफ़ इलाके के लोग हैं। उनके लिबास से पहचाना जा रहा है ना कि वो किस किस इलाके से ताल्लुक़ रखते हैं। देखा, ये देखें धोती कमीज़ पहनी है, पंजाबी है। ये सिंधी टोपी और अजरक ली है, सिंधी हैं। वाओ, ये देखें कितने प्यारे से लिबास पहने हैं पठानों ने। इस तरह मुख्तलिफ लिबास सबने पहने हैं और अपने अपने इलाके की वो निशानदेही कर रहे हैं। अब हम देखते हैं इस सफ़े पर मौजूद ख़ास अल्फाज को और फिर उसके बाद पाकिस्तानी लिबास के मुतल्लिक जो इस सबक में बयान किया गया है वो हम पढ़ेंगे। ख़ास अल्फाज क्या हैं? निशान। क्या है? निशान। शलवार कमीज़, पगड़ी, दुपट्टा, अजरक। शाबाश। अब हम इस सबक को पढ़ेंगे और मेरे साथ इस सबक को पढ़ें। हमारा वतन पाकिस्तान है। पाकिस्तानी झंडा हमारे मुल्क का निशान है। हमारा कौमी लिबास शलवार कमीज़ और शेरवानी है। हमारे मुल्क के चार सूबे हैं, पंजाब, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान। गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर के इलाके भी पाकिस्तान का हिस्सा हैं। सब लोग एक ख़ानदान की तरह आपस में मिलजुल कर रहते हैं। सब उर्दू बोलते हैं जो हमारी कौमी ज़बान है। शलवार कमीज़ पूरे मुल्क के मर्द और औरतें पहनते हैं। ये खुला और आरामदेह लिबास है। पंजाब में धोती कुर्ता भी पहना जाता था, मगर अब ज़्यादातर लोग शलवार कमीज़ ही पहनते हैं। सर पर पगड़ी भी बांधी जाती है। सिंध में शलवार कमीज़ के साथ सिंधी टोपी और अजरक पहनते हैं। खैबर पख्तूनख्वा में शलवार कमीज़ के साथ वास्केट पहनी जाती है। कुछ इलाकों में पगड़ी भी बांधते हैं। बलोचिस्तान में भी शलवार कमीज़ और सर पर भारी पगड़ी पहनते हैं। गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर के लोग भी शलवार कमीज़ पहनते हैं।
औरतें शलवार कमीज़ के साथ सर पर चादर या दुपट्टा ओढ़ती हैं। आपने देखा, हमारे पाकिस्तानी कल्चर के बारे में बताया गया कि कौन कौन से सूबे हैं और वहाँ पर कौन कौन से लिबास पहने जाते हैं और हमारी ज़बान कौन सी है। एक और चीज़ यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगी जो कि मज़ीद जाने में लिखा है, हमारा कौमी खेल क्या है? हॉकी। वेरी गुड। ये तमाम लिबास और ये तमाम सूबे हमारे मुल्क की पहचान हैं। मुझे यकीन है कि अब तक आपने इस सबक में पाकिस्तानी लिबास और सूबों के बारे में बहुत कुछ जान लिया होगा और आपको अपने कल्चर के बारे में मालूमात हासिल हो गई होंगी। आप इस सबक को घर जाके दोबारा दोहराएंगे और अपना बहुत सारा ख्याल रखेंगे। अल्लाह हाफिज़।